दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं pm kisan samman nidhi योजना के बारे में। तो फ्रेंड pm kisan samman nidhi योजना में कुछ ऐसे भी किसान हैं जिनका सब कुछ सही है फिर भी उनका पैसा नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड आज की इस video में आपको पूरा डिटेल बताने वाला हूं कि किस कारण से आपका पैसा नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैं एक किसान का यहाँ पे स्टेटस चेक किया हूँ, उनका पूरा डिटेल ऊपर आ चुका है और एलिजिबिलिटी स्टेटस में देख सकते हैं लैंड सीडिंग भी यस है, ई के वाई सी भी यस है और आधार बैंक अकाउंट सीडिंग भी यस है। मतलब तीनों ग्रीन टिक जो है वो लगा हुआ है। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि तीनों ग्रीन टिक लगा रहना चाहिए और मैं भी बोलता हूं कि तीनों ग्रीन टिक लगा रहना चाहिए तभी आपका पैसा आएगा। तो देख सकते हैं इनका तीनों ग्रीन टिक लगा है फिर भी इनका पैसा नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड चलिए मैं आपको पूरा डिटेल में दिखाता हूँ कि किस कारण से पैसा नहीं आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा नीचे चलते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे सबके स्टेटस में तीन ही हेडलाइन दिखता है, पर्सनल डिटेल्स, एलिजिबिलिटी स्टेटस और लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट का। लेकिन फ्रेंड यहाँ पे एक और ऑप्शन दिया है reason of ineligibility, तो उस पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं लिखा है कि reason of ineligibility 24/12/2021। Friend नीचे आते हैं और यहाँ पे लिखा है reason of ineligibility, यहाँ पे लिखा है अनट्रैकेबल बेनिफिशरी। तो फ्रेंड यहाँ पे अगर आप हिंदी में करेंगे तो यहाँ पे लिख रहा है कि लापता लाभार्थी, जो लाभार्थी है वो लापता है, मतलब वो ट्रैक नहीं कर पाया गया, मतलब जो बेनिफिशरी है उसे ट्रैक नहीं कर पाए वो लोग। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जब उसका लैंड सीडिंग भी यस है, ई के वाई सी भी करवा लिया है, सब कुछ सही है, तो कैसे अनट्रैकेबल बेनिफिशरी हो चुका। तो फ्रेंड अगर आपका भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो आपका भी पैसा रुक गया होगा। देख सकते हैं इनका पांच किस्त आया था और पांचवें किस्त के बाद से छठवां किस्त नहीं आया। लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट जो है वो छठवां किस्त इनका नहीं आया है, देख सकते हैं यहाँ पे। फ्रेंड पांचवा किस्त जो है वो 2021 में आया था, उसके बाद 2021 के बाद से कोई भी किस्त नहीं आया। देख इनको ineligible कर दिया गया है। देख सकते हैं लिख रहा है अनट्रैकेबल बेनिफिशियरी, मतलब लाभार्थी है वो लापता है, सब कुछ सही होते भी उनका पैसा नहीं आ रहा है। दिखा रहा है कि आप ineligible हैं, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपका ये प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो आपको अपने तहसील में संपर्क करना होगा या आप जो कृषि विभाग केंद्र है वहां पे संपर्क करना होगा। तो फ्रेंड अगर आपका भी पैसा नहीं आ रहा है तो एक बार जरूर अपना स्टेटस चेक करिए कि आपका पैसा क्यों नहीं आ रहा है। मान लीजिए आपका लैंड सीडिंग नहीं है तो आपको अपने लेखपाल से संपर्क करना होगा और लैंड सीडिंग को यस करवा सकते हैं, मतलब खसरा खतौनी को आप जमा कर देंगे तो यस हो जाएगा। अगर आपका ई के वाई सी नहीं हुआ है तो ई के वाई सी आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। मेरा पिछला video देख करके आप इसको कर सकते हैं। आधार बैंक अकाउंट सीडिंग में यस अगर ग्रीन टिक लगा नहीं है तो आपको अपने बैंक में जाकर के एनपीसीआई का फॉर्म भर के जमा कर देना होगा, आपका एनपीसीआई हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पे यस ग्रीन टिक लग जाएगा। मान लीजिए आपका पैसा नहीं आ रहा है तो एक ऑप्शन और भी दे रहा है जो मैंने आपको दिखाया है कि उसको भी आप एक बार चेक कर लीजिए कि आप आप ineligible तो नहीं हो गए हैं, किस कारण से हो गए हैं, आप उसका पूरा डिटेल आप पता लगा सकते हैं। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।